आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर Mi के फ़ोन में इंटरनेट स्लो चल रहा है, यानी कि इंटरनेट स्लो चलता है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile network, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको चेक करना है जिस सिम से आप नेट यूज़ करते हैं, अगर आपका वो सिम कार्ड यहाँ पर डेटा कार्ड यानी कि डिफ़ॉल्ट डेटा कार्ड के लिए सेलेक्ट नहीं है तो आपको उसे सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि अगर आपकी सिम वन में नेट है तो आप उसे सिम वन पर क्लिक करके सेलेक्ट करिए। तो जैसे कि हमारा सिम टू सेलेक्ट है तो सिम वन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद जिस सिम का आप नेट यूज़ करते हैं उस पर क्लिक करिए। जैसे कि हम जियो फोर जी का नेट यूज़ करते हैं तो इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर क्लिक करके नीचे रीसेट ऑप्शन पर क्लिक करिए और ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद बैक आ जाइए। उसके बाद फिर से बैक आइए, यहाँ पर आपको मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पर क्लिक करके अगर आपका टू जी थ्री जी सेलेक्ट है तो प्रेफर एल टी ई सेलेक्ट कर लीजिए और ये सेलेक्ट करने के बाद बैक आ जाइए। उसके बाद आपको मिलेगा मोबाइल नेटवर्क का एक ऑप्शन, यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करके अगर आपका ये ऑप्शन बंद रहता है तो आप इसे चालू कर दीजिए और अगर चालू है तो एक बार ऑफ करके ऑन कर दीजिए। उसके बाद अगर आपका यूज़ वोल्टी ई बंद है यानी कि ऑफ रहता है तो आप इसे ऑन करिए। उसके बाद बैक आ जाइए। यहाँ पर सेटिंग्स में एक ऑप्शन आपको मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग, इस पर क्लिक करके आपको मिलेगा नीचे एक option reset WiFi mobile network and Bluetooth, इस पर क्लिक करिए। नीचे रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करिए, अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए। उसके बाद ओके का ऑप्शन आएगा, ओके करके आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी। ये करने से आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होता है। ओके करने से यहाँ पर आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब आपके फ़ोन में प्रॉपरली इंटरनेट वर्क करने लग जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओके करने पर इस टाइप का मैसेज आपको शो करा देगा और ये जब आपको शो कराएगा तो आप बैक आ सकते हैं अपने फ़ोन को। उसके बाद आप बंद करके चालू कर लीजिए यानी कि रीस्टार्ट कर लीजिए और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।